जय हिंद, welcome to Vijaypath education Palampur. आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है Vijaypath Education की तरफ से। आज पूरे हिमाचल में 8 जून 2024 को जेबीटी एंट्रेंस कंडक्ट करवाया गया HP board of school education Dharamshala के द्वारा। उसकी जीके की आंसर की के साथ मैं आपके साथ यहाँ पे जुड़ चुका हूँ। सबसे आसान पेपर जो है वो कंडक्ट हुआ है। जीके का सेक्शन तो बिल्कुल एक सॉफ्ट लेवल का पूछा गया था, एक भी क्वेश्चन जो है वो हार्ड लेवल का नहीं था, बिल्कुल बेसिक टू बेसिक आपके टोटल 25 क्वेश्चन पूछे गए थे और 25 में से 25 आपके जो है वो जीके के आने चाहिए। बिल्कुल इजी लेवल का पेपर जो था वो पूछा गया था। तो जल्दी से एक बार इसकी आंसर की जो है वो हम फटाफट इसकी डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे जो है मैं सीरीज जो है वो बी को डिस्कस कर रहा हूँ, सीरीज बी को मैं डिस्कस कर रहा हूँ। आप अपनी सीरीज के अकॉर्डिंग जो है वो आंसर एक बार चेक कर सकते हैं। टोटल 25 क्वेश्चन पूछे गए थे, सबसे आसान लैंग्वेज के क्वेश्चन थे। देखिए 76 क्वेश्चन था, किस रक्त को जो है आ, किस प्रकार के रक्त को सार्वभौमिक दाता कहा जाता है, यानी कि यूनिवर्सल डोनर। यूनिवर्सल डोनर जो होता है वो होता है ओ, इसलिए ऑप्शन डी इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। और अगर एक्सेप्टर की बात की जाए तो वो आपका होगा यहाँ पे ए बी, ठीक है, ए बी जो है वो एक्सेप्टर होता है और डोनर जो होता है वो ओ होता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो था वो इसका राइट आंसर था। नेक्स्ट था, कौन सी धातु इटाई इटाई रोग के लिए उत्तरदायी, which metal is responsible for itai itai disease, ये होती है कैडमियम की वजह से। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर था, कैडमियम की वजह से ये बीमारी होती है। उसके बाद सबसे आसान क्वेश्चन, नॉर्मल टेम्परेचर पूछा था ह्यूमन बॉडी का, तो वो भी डिग्री फारेनहाइट में। नॉर्मल टेम्परेचर होता है 98.6, जो हम घरों में थर्मामीटर यूज करते हैं वो भी फारेनहाइट की स्केल में यूज होता है। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। बिल्कुल बेसिक लेवल के क्वेश्चन पूछे गए थे। उसके बाद ब्लड का एक और क्वेश्चन पूछा गया था, ब्लड सर्कुलेशन की डिस्कवरी किसने की है, तो विलियम हार्वे ने की थी, ठीक है। ब्लड ग्रुप अलग चीज है, ब्लड सर्कुलेशन अलग है। ब्लड सर्कुलेशन की जो डिस्कवरी की है वो विलियम हार्वे ने की है, ये आप ध्यान रखेंगे। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। ये आपके अब अब जो अपकमिंग एग्जाम है एचपी टेट के, उनके लिए भी इंपॉर्टेंट रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्पोर्ट्स से रिलेटेड था, रिंग इज रिलेटेड टू। देखिए बेसिक लेवल का क्वेश्चन है, रिंग कहाँ पे यूज होती है, तो रिंग जो है वो बॉक्सिंग में यूज की जाती है। चारों तरफ से जो है वो एक जाली जैसी या रस्सियां जैसी बांध दी जाती है, उसके अंदर बॉक्सिंग होती है। तो रिंग जो है वो ऑप्शन सी के साथ रिलेट कर रहा है। इंद्रकिला नेशनल पार्क, ये जो इंद्रकिला नेशनल पार्क है हिमाचल में लोकेटेड है, डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही उत्तर है। नेक्स्ट सबसे आसान क्वेश्चन, देखिए बिल्कुल आ, हवा लेवल का क्वेश्चन है, मैं यहाँ पे बोलूंगा सॉफ्ट लेवल का, सबसे सिंपल। चंबा में कौन सा मेला मनाते हैं, तो आपको पता है मिंजर मेला जो है वो चंबा में होता है। होली मेला, सूही मेला चंबा के ही है, लेकिन इंटरनेशनल लेवल पे, तो वो एक बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है, मिंजर मेला, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर था। नेक्स्ट, ये आपको अभी पेड क्लासेस में करवाया भी गया, पहाड़ी गांधी की उपाधि किसने दी थी, ठीक है, बाबा कांशी राम जी को। तो ऑप्शन डी भारत के जो पहले प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू जी ने इनको ये उपाधि दी थी, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर था। तैरती हुई झील के नाम से हम किसे जानते हैं, तैरती हुई झील जो है वो आपकी आएगी रेणुका झील, ठीक है, फ्लोटिंग लेक, फ्लोटिंग लेक जो है वो आपकी हिमाचल प्रदेश में रेणुका झील को बोलते हैं और ये आपकी एक प्राकृतिक झील है। सुकेती जीवाश्म पार्क कहाँ पे है? तो आपका ये सिरमौर में, डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में। सुकेती फॉसिल पार्क जो है वो डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में, ऑप्शन बी जो था वो इसका राइट आंसर था। नेक्स्ट सबसे आसान क्वेश्चन, औद्योगिक नगरी किसे कहते हैं? इंडस्ट्रियल एरिया आपको पता है वो कहाँ पे है? बद्दी में, डिस्ट्रिक्ट सोलन में, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है, ठीक है। उसके बाद है शीतकालीन राजधानी, ठीक है। देखिए हिमाचल की दो राजधानी है, एक आती है विंटर, एक आती है समर। तो विंटर वाली जो है, ठीक है, विंटर वाली जो है वो आपकी है धर्मशाला, ऑप्शन बी, ठीक है, बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन था सूर्य मंदिर कहाँ पे है? तो देखिए हिमाचल का जो सूर्य मंदिर है वो है नीरथ में, नीरथ में हिमाचल का सूर्य मंदिर, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर था। ये आपको अभी पिछले कल की पेड क्लासेस में कराया है। हिमाचल स्कूल शिक्षा बोर्ड की स्थापना कब हुई थी? 1969 में हुई थी। लेकिन ध्यान रखेंगे जब 1969 में ये बना था उस समय इसकी स्थापना हुई थी शिमला में, डिस्ट्रिक्ट शिमला में। उसके बाद 83 में, 83 में, 1983 में इसको शिमला से शिफ्ट करके कर दिया धर्मशाला में। तो ऑप्शन डी जो था वो इसका बिल्कुल सही उत्तर था। उसके बाद सबसे बड़ी प्राकृतिक झील, फिर से रफ लेवल का क्वेश्चन पूछ लिया, रेणुका झील जो है वो हिमाचल की सबसे बड़ी प्राकृतिक झील है, सबसे बड़ी प्राकृतिक झील की बात बोली है तो वो रेणुका झील है, डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, प्रकृति का सफाई कर्मी किसे कहा जाता है, जो नेचुरल क्लीनर हम जिसको बोलते हैं, तो वो कौन करता है? वो करता है गिद्ध, ठीक है, जो हमारे आसपास जो गिद्ध होते हैं, बाज एक तरीके से आप बोल सकते हो, ठीक है, लेकिन बाज इसमें दिया था, बाज हम उतना अप्रोप्रिएट आंसर नहीं करेंगे जितना कि गिद्ध है, ठीक है। आपने चिड़ियाघर में देखा होगा गिद्ध जो है वो उसको क्या कहा जाता है, नेचर का क्लीनर कहा जाता है, ठीक है। जितने बैक्टीरिया उनको वो, जैसे अगर किसी की डेथ होगी, ठीक है, कोई एनिमल मर गया तो उसको क्या करते हैं, वो खा जाते हैं, ठीक है, तो वो नेचर की क्या करते हैं, सफाई करते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे 92 क्वेश्चन रहेगा, हम सीरीज बी को डिस्कस कर रहे हैं, बिल्कुल हवा लेवल के क्वेश्चन थे। राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिक अनुसंधान, national environment engineering research institute, ये कहाँ पे है? तो ये आपका है नागपुर में, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, नागपुर में ये। नेक्स्ट ये भी आपको अभी पिछले कल की क्लास में कराया था, भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई थी 2 दिसंबर 1984 को, और एम आई सी मिथाइल आइसोसाइनेट इसमें गैस रिलीज हुई थी, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। और 2 दिसंबर को नेशनल पोल्यूशन कंट्रोल डे भी हम मनाते हैं। नेक्स्ट ओजोन डे, अब देखिए एक ही टॉपिक के क्वेश्चन पूछ लिए हैं सारे, इन्वायरमेंट के रिलेटेड 3-4 क्वेश्चन पूछ लिए। ओजोन डे जो है वो 16 सितंबर को मनाते हैं। ओजोन का फॉर्मूला होता है ओ थ्री।
ऑप्शन सी इसका राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है ऑपरेशन फ्लड। ऑपरेशन फ्लड जो है वो सफेद क्रांति से जुड़ा था, दूध की क्रांति, ठीक है, व्हाइट रेवोल्यूशन। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर था। बिल्कुल हवा लेवल के क्वेश्चन थे। चंद्रयान थ्री, ये तो लेटेस्ट क्वेश्चन है। लैंडर का नाम क्या था? तो उसका नाम था विक्रम, ठीक है, विक्रम था जिसको उतारा गया था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है एक बाइट में कितने बिट होते हैं, ठीक है, ये क्वेश्चन आपका एमएड एंट्रांस में भी पूछा गया था, ये आपका रिपीटेड क्वेश्चन है। How many bit bits in one byte, तो इसका राइट आंसर आएगा एट, ऑप्शन नंबर बी। ये कंप्यूटर का क्वेश्चन है। उसके बाद है स्थानिक स्वशासन के जनक कौन थे? Self government in India, father of local self government of India, Lord Ripon, option C. History का भी सिर्फ एक क्वेश्चन है यहाँ पे पूछा गया। उसके बाद नौटंकी किस प्रदेश की कला? नौटंकी जो होती है वो आपकी यूपी का है, यूपी का एक ड्रामा है ये, ठीक है, एक आर्ट है वहां का। ऑप्शन डी जो है वो इसका राइट आंसर आएगा। लास्ट क्वेश्चन था हिमाचल का सबसे बड़ा सॉरी सबसे ऊंचा झरना कौन सा? तो जोग जलप्रपात जो है वो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर आएगा। तो बिल्कुल 25 में से 25 क्वेश्चन जो है वो आपके यहाँ पे आने चाहिए, ठीक है, 25 में से 25 क्वेश्चन आपके आने चाहिए। बिल्कुल हवा लेवल के क्वेश्चन जो थे वो यहाँ से आपसे पूछे गए थे, ठीक है। जल्दी से एक बार आप क्लास को शेयर जरूर कर दीजिए, जल्दी ही इसकी कंप्लीट आंसर की के साथ मैं नेक्स्ट क्लास के साथ आपसे मिलूंगा। Okay, thank you.